कसरावत के शाली वाहन से शुरू ही पंचकोशी पद्यात्रा उम्रा शद्धलों का सेलाब पांच दिन में 125 किलो मेटर ब्रहमन करेगी। कसरावत तैसिल के क्राम नावडा तोड़ी शाली वाहन नर्वदा तटिये शेत्रे से भक्त राजेंद्र से ही आदाव के नेत्रत में नर्वदे हर के जैकोश के साथ बड़ी संख्या में परिक्रमा वासी शनिवार को सुभा यात्रियों का जठ्था पंचकोशी पद्यात्र किया गया बताया जा रहा है कि यह यात्रा 25 साल पहले 11 भक्तों ने शुरू की थी आज एक बड़ा स्वरूप ले लिया है पांच दिवसी यात्रा में शामिल होने के लिए शनिवार को बड़ी संख्या में शुद्धालू सुबर शाली वाहन पहुच गए थे वह पंचकोशी पॉइत को दिनरंभ और जातार चल रहीए और उस यातरा का उद्यश के मान अर्मदा निर्मल रहे मान अर्मदा पवित्र रहर और हम सब गाओं गाओं यही संदेज देने के लिए निकले हैं कि जो गाओं का गंदा पानी हमारे घरों का जो है वो माई नर्मदा मगिया में जाकर मिल रहा है तो प्रत्य गाओं वासी अपने घर में सोत्ता घड़ा बनाए और मा नर्मदा में यह गंदा पानी जो यात्रा को पूर्ण करते हैं मा नर्मदा की आस्था के कारण इस कड़ी धूप में भी हमारे पदियात्री फाज दिन की पैदल यात्रा करते हैं पहले साल लगब 11 लोगों ने इस पंचक्रोशी यात्रा को प्रारंब किया था और आज उसका स्वरूप बढ़कर आप यह जो देख रहे हैं यह स्वरूप बढ़कर आज मा नर्मदा की यात्रा का पदियात्रा का इतना बड़ा स्वरूप हुआ है और हम सब की जीवन दाइ मा नर्मदा के कारण आज हम को पीने का पानी मिल रहा है हमारी खेती के लिए पानी मिल रहा है हमारे कलकार खाना को पानी मिल रहा है और इसकी पवित्रता और इसकी निर्मलता बनाए रखना हम सब का करता हुए है और इसी उद्देश को लेकर हमारी यह यात्रा पांच दि नियूज निमार रिपोर्ट कसरावन